नमस्कार। NIOS के सभी शिक्षार्थियों को नमस्कार है और आज के इस भाग में भारतीय दर्शन के ज्ञान प्राप्ति हेतु स्टूडियो में सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज हम भाग तीन के तहत सांख्य दर्शन के परिचय को आगे बढ़ाएंगे और सांख्य दर्शन के और जो तत्व हैं उन तत्वों को और विशेष रूप से हम जानने का परिचय प्राप्त करेंगे। अब हमने इससे पहले प्रकृति के बारे में जाना, उसके बाद हमने आ, प्रकृति और विकृति के बारे में जाना। आज हम इस आ, स्टूडियो में आज हम केवल विकृतयः इस विषय में जानेंगे कि विकृतयः किम अस्ति, कीदृशः विकृतयः, विकृति से क्या तात्पर्य है। तो सांख्य दर्शनकार बताते हैं कि विकृति ही केवलम कार्यस्वरूपम भवति न कारणम कस्यचित्। अर्थात ये विकृति वो है पदार्थ, वो उस प्रकार के पदार्थ हैं जो केवल कार्य के रूप में जाने जाते हैं, वो कारण किसी के नहीं होते हैं। अर्थात ये उत्पन्न तो होते हैं, स्वयं उत्पन्न होते हैं, परंतु ये किसी अन्य की उत्पत्ति नहीं कर सकते, इसलिए इसे केवल विकृतयः नाम दिया गया है। अब इसमें कौन-कौन से पदार्थ या तत्व हैं जो केवल विकृति हैं, अर्थात जो केवल उत्पन्न होते हैं लेकिन उत्पन्न नहीं कर सकते, किसी को उत्पन्न नहीं कर सकते, उनमें से हैं आकाश, वायु, अग्नि, जलम, पृथ्वी इति पंच महाभूतानि। ये पांच प्रकार के जो पंच महाभूत हैं, ये पंच महाभूत विकृति हैं, उत्पन्न तो होते हैं लेकिन ये किसी को उत्पन्न नहीं कर सकते। श्रोत्रम, त्वक, चक्षु, जिह्वा, घ्राणादि पंच कर्मेंद्रियाणि मनश्च षोडश पदार्थाः केवल विकृतया। अर्थात कान, त्वचा, आंख, जीभ, नासिका, ये पंच कर्मेंद्रिय जो हैं, ये पांच कर्मेंद्रिय, मन और सोलह जो पदार्थ हैं, ये सभी क्या हैं? विकृति है, केवल विकृति है। अर्थात ये उत्पन्न होते हैं लेकिन किसी अन्य को ये उत्पन्न नहीं कर सकते, इसलिए इसे केवल विकृति का नाम दिया गया है। अब हम आगे देखते हैं कि पुरुष क्या है।
सांख्य दर्शन का मैंने पहले भी बताया था कि जो महत्वपूर्ण तथ्य है, महत्वपूर्ण सार है, वो है पुरुष को और प्रकृति को जानना। इसीलिए सबसे पहले भाग में जब मैंने बताया था आप लोगों को, तो उसमें यह समझाया था कि सांख्य में प्रकृति और पुरुष दोनों को, दोनों का ज्ञान प्राप्त होना ही सांख्य है, ऐसा भी बताया गया। तो यहाँ पर पुरुष की चर्चा करते हैं कि ये पुरुष क्या है, पुरुष कैसे होते हैं। तो इसमें बताया अनुभय रूप, अर्थात ऐसे जो अनउभय होते हैं, जो दोनों प्रकार के बिल्कुल अकेले होते हैं ये, इसलिए इसको कहा जाता है न प्रकृति ही न विकृति ही, अनुभय रूपो ही पुरुषः। अर्थात ये उभय रूप नहीं है, अनुभय रूप है, ये प्रकृति भी नहीं है और विकृति भी नहीं है। प्रकृति अर्थात उत्पन्न करने वाला भी ये नहीं है और किसी से उत्पन्न होने वाला भी ये नहीं है। अर्थात ये किसी भी कार्य के हिस्सेदारी में भाग नहीं लेता है। ये ना तो बनता है और ना किसी को बनाता है, ना ये उत्पन्न होता है ना किसी को उत्पन्न करता है, इसलिए इसे अनुभय रूप का नाम दिया गया है। पुरुषो न कश्चित् उत्पद्यते नापि पुरुषात् किंचित जायते। पुरुषः न कश्चित्, किसी से पुरुष की उत्पत्ति नहीं होती है, नापि पुरुषात् किंचित जायते, और पुरुष से ही न किसी की उत्पत्ति होती है, न जायते। जो मैंने पहले बताया कि न उत्पत्ति होती है इसकी और न यह किसी को उत्पन्न कर सकता है, इसलिए इसे अनुभय रूप का नाम दिया गया है। और ये अनुभय रूप पुरुष सांख्य दर्शन का एक महत्वपूर्ण तत्व है। कार्यम कारण सजातीयम कार्यत्वात् मृज्जातीयम मृद उत्पन्न घटवत् पुरुषस्तु तयोर्विजातीयत्वात् न कार्य कारण भयो रूपः, न कार्य कारणो भय रूपः। ये बातें बता रहे हैं कि यह कार्य और कारण के सजातीय होने के कार्यत्वात् ये जो है अनुभय रूप है और कार्य कारण दोनों के उभय रूप हैं। मृत जातीय मृदु उत्पन्न घटवत, जिस प्रकार से घड़े से, घड़ा क्या है वो पृथ्वी है, लेकिन घड़े से घड़े का निर्माण नहीं हो सकता। उसी तरीके से पुरुष से किसी पुरुष का, ये पुरुष किसी अन्य का निर्माण नहीं कर सकता, पुरुष पुरुष ही रहता है, इसलिए इसको अनुभय रूप बताया गया है और कार्य कारणोभय रूप के रूप में इसकी चर्चा की जाती है।
वाचस्पति मिश्र ने अपने सांख्य तत्व कौमुदी में बताया है कि सुखी ही सुखेन तृप्यन, दुखी ही दुखम द्विषन, मध्यस्थो न भवति, तदुभय रहितस्तु मध्यस्थ इति चाख्यायते। अर्थात पुरुष की प्रकृति या पुरुष के स्वरूप को की चर्चा करते हुए उन्होंने बताया है कि ये सुखी में सुखी हो जाते हैं, दुखी में दुखी हो जाते हैं और इसकी अपनी कोई प्रकृति नहीं होती है और मध्यस्थ के रूप में रहते हैं, इसलिए इसे मध्यस्थ भी कहा गया है। ऐसा वाचस्पति मिश्र अपने सांख्य तत्व कौमुदी की टीका में भी कहते हैं। पुरुषो ही सुख दुखातीतः, ये पुरुष जो है वो सुख और दुख दोनों से अतीत है, दोनों से परे है। इसे न तो सुख होता है और न इसे दुख की प्रतीति होती, न सुख का अनुभव होता है इसे, न दुख का अनुभव होता है, इसलिए इसे सुख दुखातीतः कहा गया है। इसलिए जो पुरुष का स्वरूप है वो बिल्कुल एकदम उदार या ऐसा कहें बिल्कुल उदास, उदासीन है, वैसा स्वरूप है। इसलिए इसे सुख दुखातीत, सुख और दुख दोनों से परे का नाम दिया गया है। कर्तृत्वाभाववान ही पुरुषः, एक और हेतु इसमें बताया गया है कि कर्तृत्व अभाववान ही पुरुषः, पुरुषः कर्तृत्व अभाववान होती हैं। जो पुरुष हैं अर्थात उसमें कर्तृत्व का भाव नहीं होता है, अभाव होता है, कर्तृत्व की भावना नहीं होती। कुछ कर्तृत्व की भावना अर्थात जो हमने पहले बताया कि किसी की उत्पत्ति करने में, कर्तृत्व का तात्पर्य है किसी को बनाने में, कुछ करने में या कुछ उत्पन्न करने में, वैसी वैसा ये नहीं है, ये अभाववान है। इसलिए पुरुष क्या है, अनुभय रूप है। न कर्ता नापि भोक्ता, ये पुरुष न किसी का कोई करता है, न कुछ ये बनाता है और न ही कुछ उसका उपभोग करता है। अर्थात न कुछ निर्माण करता है और न कुछ प्राप्त करता है, न उपभोग करता है। इसलिए पुरुष क्या है तो अनुभय रूप में है, उदासीन रूप में पुरुष को जाना जाता है। अब इससे आगे है कि पुरुष सद्भावे मानम, पुरुष के होने का क्या प्रमाण है, कैसे हम जाने कि पुरुष भी होते हैं। जब पुरुष की कोई सत्ता नहीं है, पुरुष किसी कार्य में संलग्न नहीं होता है, पुरुष न तो भोगता है और न ही उत्पन्न करने वाला है, कुछ काम नहीं करता है पुरुष, तो पुरुष के होने का क्या प्रमाण है, पुरुष क्यों है? तो इस विषय पर सांख्य कारिकाकार कहते हैं कि पुरुष सद्भावे पंच हेतवः उपस्थाप्यते। पुरुष के होने के लिए पांच हेतु उन्होंने बताए। इन पांच हेतु के द्वारा पुरुष की का क्या स्वरूप है, पुरुष की क्या प्रकृति है, पुरुष के क्या लक्षण हैं, पुरुष कैसे होते हैं, इन चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है इन पांच हेतु के माध्यम से। उनमें सबसे पहला है संघात परार्थत्वात्। क्या पुरुष एक है या अनेक है? जब वेदांत दर्शन को हम पढ़ते हैं तो वहाँ पुरुष से तात्पर्य उस आत्मा से होती है जो कि हरेक व्यक्ति के अंदर निहित होता है, हरेक शरीर में सन्निहित होता है, लेकिन सन्निहित होते हुए भी वो एक है, ऐसा बताया गया है कि आत्मा और जीवात्मा और परमात्मा आत्मा के दो भेद हैं, अर्थात ये आत्मा एक ही है। और ये पुरुष उसी प्रकार से सांख्य में आत्म के रूप में अर्थात जीवात्म के रूप में है, लेकिन क्या यहाँ पर भी एक ही है या अनेक है? तो इस चीज को ध्यान में रख करके जो शास्त्रकार हैं वो बताते हैं संघात परार्थत्वात्, अर्थात पुरुष एक नहीं बल्कि संघात रूप में है, समूह के रूप में है, अलग अलग भिन्न भिन्न रूप में है। जैसे आपकी कक्षा में सभी छात्र हैं, सभी शिक्षार्थी हैं आप सभी, तो सभी अलग अलग पुरुष हैं, अलग अलग व्यक्ति हैं, इसलिए यहाँ पर क्या है, पुरुष बहुत्व की बात भी की जाती है। लेकिन इसी को अगर हम वेदांत के तरीके से पढ़ेंगे, वेदांत के सिद्धांतों के अनुरूप जानने का प्रयास करेंगे, तो वेदांत कहेगा कि नहीं, जो आप सभी दिखते अलग हैं लेकिन वस्तुतः आप हैं एक ही, क्योंकि वो आप आत्मा है और वो आत्मा एक है। जीवात्मा और परमात्मा आत्मा के भेद हैं, लेकिन उन चीज़ों को का खंडन यहाँ पर सांख्य कारिका में सांख्य के आचार्यों के द्वारा किया जाता है। खंडन तो नहीं कह सकते क्योंकि सांख्य दर्शन वेदांत से पूर्व का दर्शन है, तो खंडन तो नहीं कह सकते। हाँ, ऐसा जरूर है इन्हीं सिद्धांतों को ध्यान में रख करके वेदांत दर्शन की भी बात की गई होगी। तो यहाँ पर संघात परार्थत्वात् से तात्पर्य है कि समूह के रूप में पुरुष जो होते हैं वो समूह के रूप में होते हैं और अलग-अलग रूप में दिखाई देते हैं। त्रिगुणादि विपर्ययात, दूसरा बताया जाता है कि तीनों गुणों से अलग, अर्थात सत्व, रज और तम, ये तीनों गुण जहाँ प्रकृति में साम्यावस्था में पाए जाते हैं, लेकिन पुरुष में क्या होते हैं, ये तीनों गुण तीनों गुणों से रहित होते हैं। सत्व, रज और तम तीनों गुणों की विपर्ययता होती है, अलग होते हैं इन तीनों गुणों से।
अधिष्ठानात्, किसी चीज को, जैसे हम आ, कोई कमरा है, कोई शयन कक्ष है, कोई आसन है, आसन पर कोई रहता है तो आसन के रहने से उस पुरुष के होने का भान होता है। तो अधिष्ठानात् से तात्पर्य है किसी का कमरा अलग अलग रूम, अलग अलग कमरे, अलग अलग आसन, अलग अलग कुर्सी। तो अधिष्ठानात् से तात्पर्य है कि अलग अलग होने से जिस प्रकार से मनुष्य अपने लिए अलग अलग आसन, अलग अलग शयन कक्ष, अलग अलग बिस्तर होते हैं, उसी प्रकार से पुरुष भी अलग अलग रूप में होते हैं। ये चीज़ें प्रमाणित हो रही है, ये चीज़ें प्रमाण रूप में देखी जा रही है। भोक्तृभावात, भोक्तृभाव, भुक्त करने का जो भाव है उसके कारण दिखाया जाता है कि पुरुष के होने का प्रमाण मिल रहा है। कुछ भुक्त होने का, उसे प्राप्त होने का, जो हर एक व्यक्ति अलग अलग भोजन करता है, अलग अलग उसका उपभोग करता है किसी भी वस्तु का। ऐसा नहीं है कि सभी व्यक्ति, अगर वेदांत कहता है कि सभी एक है तो एक ही व्यक्ति के भोजन करने से सभी को तृप्त हो जाना चाहिए। तो उन्हीं चीज़ों को ध्यान में रख करके यहाँ पर बताया जाता है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, सभी के लिए अलग अलग भोजन है। अगर मैं भोजन करूँगा तो मुझे, मैं तृप्त होऊंगा, आप भोजन करेंगे तो आप तृप्त होंगे। तो इसलिए पुरुष के होने का एक प्रमाण यहाँ पर दिया गया है। कैवाल कैवल्यार्थम प्रवृत्ते है, अर्थात कैवल्य की प्राप्ति के लिए, कैवल्य में प्रवृत्ति को जागरण के लिए पुरुष का प्रमाण यहाँ दिया जाता है। किस प्रकार से कैवल्य की प्राप्ति के लिए, अर्थात उस मुक्ति के लिए जो पुरुष का होना जरूरी है। बिना सभी अलग अलग रूप में कैवल्य को प्राप्त करते हैं, अलग अलग रूप में मुक्ति को प्राप्त करते हैं। अगर वेदांत के दृष्टि से देखें तो एक ही व्यक्ति की अगर मुक्ति होती है, जब सभी एक ही हैं तो एक व्यक्ति के मुक्ति होने से सभी मुक्त हो जाएंगे, परंतु ऐसा तो होता नहीं है। तो वैसा इसी इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रख करके यहाँ बताया गया है कि कैवल्यार्थम प्रवृत्ति है, अलग अलग व्यक्ति कैवल्य उद्देश्य प्राप्त करने के लिए, अपने मोक्ष प्राप्त करने के लिए, मुक्ति प्राप्त करने के लिए सभी व्यक्ति अलग अलग रूप में अपने कार्य की सिद्धि करते हैं। अब पुरुष का स्वरूप क्या है? क्या पुरुष बंध है या मुक्त है? पुरुष बंधन में है या मुक्त है? इस अवस्था को जानने के लिए हम इस विषय को देखेंगे। तो यहाँ बताया गया है सांख्य कारिकाकार के द्वारा कि मुक्ति ही विवेक ज्ञानात् एव संभवति।
कि पुरुष की मुक्ति कैसे हो सकती है। और यही सांख्य दर्शन का मुख्य उद्देश्य भी है, जिस जो हमने भाग एक में पढ़ा कि विवेक ज्ञान होना सांख्य है, अर्थात विवेक को जानना, ज्ञान को जानना, ज्ञान प्राप्त करना, यही सांख्य है। उन्हीं चीज़ों को यहाँ पर बताया गया है, मुक्ति ही विवेक ज्ञानात् एव संभवति। विवेक ज्ञान से ही मुक्ति संभव है। अगर विवेक का ज्ञान नहीं हो तो मुक्ति संभव नहीं है। इसलिए पुरुष में अगर विवेक है तो वो मुक्त है, अगर विवेक नहीं है तो वो मुक्त नहीं है। उन्हीं चीज़ों को देखते हुए आगे बताया गया है कि प्रकृति पुरुषयोः विवेक ज्ञानात् बुद्धेः नाशो भवति, तदा एव तदीव तदीय सुख दुःखयोः छायायाः अपि नाशो जायते इति आत्मा अपि शुद्धः अवशिष्यते। प्रकृति पुरुष के विवेक ज्ञान से बुद्धि का नाश होता है। बुद्धि का नाश होना जब आ, बिल्कुल स्थिर हो जाती, बुद्धि एकदम समाप्त हो जाती है, नष्ट हो जाती है, तो प्रकृति, और ये नष्ट की स्थिति कब आती है? जब प्रकृति पुरुष को विवेक का ज्ञान होता है। विवेक के ज्ञान होने से बुद्धि नष्ट हो जाती है। जैसे ही बुद्धि नष्ट होते हैं तो वो सत्व, रज, तम इन तीनों प्रकार के कार्यों में संलग्न नहीं हो पाते, अर्थात उसका कोई कार्य नहीं होता। तो कोई कार्य जब नहीं होता तो वो क्या होते हैं? शुद्ध मुक्त हो जाते हैं। इसीलिए बताया तदा एव तदीव सुख तदीय सुख दुखयोः छायाया अपि नाशो जायते इति आत्मा अपि शुद्धा अवशिष्यते। इस प्रकार से आत्मा शुद्ध रूप में व्यवस्थित होती है। इदम प्रकृति पुरुष विवेक ज्ञानमेव विवेक ख्याति ही। इस प्रकार के प्रकृति और पुरुष के विवेक ज्ञान को ही विवेक ख्याति नाम दिया गया है। और सद सत साक्षात्कारे विवेक ख्यातो वा सत्या पुरुषः त्रिगुणात्मिकायाः प्रकृतेः बंधनात् मुक्तो भवति, तदा पुरुषः आत्मनः शुद्ध स्वरूपं साक्षात् करोति। इयमेव अवस्था मोक्षस्येति। मोक्ष की अवस्था का यहाँ पर वर्णन किया गया है कि किस प्रकार से मुक्ति की अवस्था होती है। तो पहले ही बताया कि प्रकृति पुरुष के विवेक ज्ञान से विवेक ख्याति होती है, और सद और असत दो चीज है यहाँ पर, सत भी है और असत भी। कहते हैं सद और असत दोनों के साक्षात्कार होने से, अर्थात दोनों के ज्ञान होने से, दोनों के अनुभव होने से क्या होता है? विवेक ख्यातो वा सत्यो वा पुरुषः त्रिगुणात्मिकायाः प्रकृतेः। तीन प्रकार के जो ये गुण हैं, इन गुणों की प्रकृति के से के बंधन से मुक्त हो जाते हैं।
और तीनों प्रकार के गुणों के गुणों के प्रकृति के बंधन से मुक्त हो जाने से तदा पुरुषः आत्मनः शुद्ध स्वरूपम साक्षात करोति। वो पुरुष शुद्ध स्वरूप का साक्षात्कार करता है और यही साक्षात्कार मोक्ष की अवस्था है। तो शिक्षार्थियों, ध्यान दीजिए कि जिस प्रकार से आपने पहले और पढ़ा होगा कि योग दर्शन में जिस प्रकार से समाधि का स्वरूप होता है, वहाँ पर जिस प्रकार समाधि की अवस्था आती है, उसी अवस्था की बात यहाँ पर करते हैं। इसीलिए योग दर्शन और सांख्य दर्शन इन दोनों में बहुत ही समानता है। यहाँ पर साक्षात्कार की बात सांख्य दर्शन करता है और वहाँ पर समाधि की बात योग दर्शन करता है। जो स्वरूप समाधि की योग दर्शन में है, वही स्वरूप सांख्य में साक्षात्कार की स्थिति की है। तो इस प्रकार से यहाँ बताया है कि शुद्ध स्वरूप का साक्षात्कार जब मनुष्य करता है तो यमेव अवस्था मोक्षस्येति। धन्यवादाः।